हैशटैग E-Education में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि वर्ष 2022-23 से उत्तराखंड राज्य में प्रत्येक स्कूल को स्कूल एजुकेशन पोर्टल में प्रत्येक माह होने वाली मासिक परीक्षा का जितना भी डेटा है वो ऑनलाइन फीडिंग करना होगा। अर्थात प्रत्येक विषय में प्राप्त अंकों का ऑनलाइन अंकणना करनी होगी। इसी को ध्यान में रखते हुए इस वीडियो का निर्माण किया गया है कि प्रत्येक कक्षा अध्यापक या विषय अध्यापक मोबाइल या कंप्यूटर की सहायता से आसान तरीके से मंथली टेस्ट का डाटा फीडिंग कर सके। तो इसके लिए सबसे पहले आपको स्कूल एजुकेशन पोर्टल में जाना होगा। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने गूगल क्रोम में या गूगल ब्राउज़र या गूगल सर्च इंजन में जाकर आप school education portal UK type कर सकते हैं या स्कूल एजुकेशन भी टाइप कर सकते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पे आपका एड्रेस यहाँ पर ओपन हो गया। यहाँ पे आप देख रहे हैं एजुकेशन पोर्टल यूके। आप जैसे आप इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पर स्कूल एजुकेशन पोर्टल का इंटरफेस यहाँ पर खुल जाएगा। तो यहाँ पर आपको लॉग इन here, जो ये मेन्यू आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है लॉग इन here, इसको आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये लॉगिन मांगेगा। यहाँ पे आप अपने स्कूल की आईडी डाल सकते हैं, यहाँ पे पासवर्ड, और उसके बाद आप यहाँ पे यूनिट को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद जो कैप्चर कोड है ये वाला, ये यहाँ पे आप डालेंगे। जैसे आप यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे आप लॉगिन करेंगे तो आपका जो स्कूल का अकाउंट है वो यहाँ पर खुल जाएगा। तो अब हम देखते हैं कि कैसे हमें जब हम लॉगिन करेंगे तो वो हम कैसे उसमें काम कर सकते हैं। अब आपने देखा कि जैसे मैंने लॉगिन किया उसके बाद आ, मेरे स्कूल की आईडी यहाँ पर खुल गई है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यूनिट दिया हुआ है और एम्प्लॉय दे रखा है। हमें इसे कुछ नहीं देखना, हमें यहाँ पर मंथली असेसमेंट जो दिया हुआ है इसको हम यहाँ पे देखेंगे। यहाँ पे एक एरो का निशान बना है, जैसे हम इसे क्लिक करेंगे तो दो चीज़ हमारे पास आएगा, असेसमेंट डेटा एंट्री फॉर्म आएगा और असेसमेंट रिपोर्ट आएगी। जब हम इसको पूरा भर लेंगे उसके बाद हम इसमें रिपोर्ट चेक कर सकते हैं। तो अब इसमें डेटा कैसे भरना उसको हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो असेसमेंट डेटा एंट्री को हम जैसे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे एक नया इंटरफेस यहाँ पे हमारा ओपन हो गया। इसमें लिखा है मंथली असेसमेंट 2022 और 2023 के लिए है ये, और इसमें ईयर और मंथ, जैसे अभी फोर चल रहा है तो यहाँ पर हमें उसका class test का डेटा भरना है। तो यहाँ पे हमारे पास क्लास है, तो क्लास आप देख रहे हैं कि बहुत सारी क्लास है हमारे पास, सिक्स से लेकर ट्वेल्थ हमारे पास क्लास है।
और किसमें आपको डेटा भरना है। और यहाँ पर आप देख, देख रहे हैं यहाँ पे एक मेन्यू यहाँ पे खुला हुआ है, क्लास सिक्स सेवन एट स्टेटस यहाँ पे दिया हुआ है, जो क्रॉस में आ रखा है कि अभी हमारे पास कोई भी रिकॉर्ड इसमें अवेलेबल नहीं है। यहाँ पे डिलीट रिकॉर्ड, अगर आपसे कोई गलती से कोई रिकॉर्ड बढ़ जाता है उसको यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। और जीरो इनरोलमेंट यहाँ पर ये शो कर रहा है। तो हम सबसे पहले ट्वेल्थ क्लास का मैं एक उदाहरण दे देता हूँ आपको कि कैसे हम इसमें रिकॉर्ड भर सकते हैं। तो ट्वेल्थ को जैसे मैं क्लिक करूँगा उसके बाद हम सर्च में जाएंगे। अब सर्च में जाएंगे तो हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर खुल जाएंगे। आप देख रहे हैं यहाँ पर जो ट्वेल्थ क्लास में जो सब्जेक्ट्स होते हैं हर स्कूल में वो अलग-अलग हो सकते हैं। तो यहाँ पे देखो अकाउंटेंसी है, एग्रीकल्चर है, तो बहुत सारे हैं। आप अपने सब्जेक्ट के अनुसार यहाँ पे बच्चों के मार्क्स इसमें भरेंगे। तो यहाँ पे देखिए Hindi, history, home science, mathematics, बहुत सारे सब्जेक्ट दिए हुए हैं जो आपके उत्तराखंड बोर्ड में असाइन हो रखे हैं। तो एक हम एक उदाहरण ले लेते हैं, जैसे मैं अकाउंटेंसी या सोशल साइंस का कोई भी सब्जेक्ट भरना चाहूँ तो मैं यहाँ पे भर सकता हूँ। इसे आपको मैं भर के दिखाता हूँ। तो एक हमें इसके लिए पहले एक फाइल मैंने बना रखी है, आप इसको अपने रफली रिकॉर्ड बना सकते हैं। सपोज़ आपकी क्लास में ये एक सोशल साइंस का बना रखा है टेंथ क्लास का, लेकिन मैं आपको ट्वेल्थ क्लास का रिकॉर्ड भर के दिखाऊंगा कि उसमें हम कैसे नंबर जो बच्चों ने अटैम्प्ट किए वो भरने हैं। तो सपोज स्टूडेंट्स नेम है और यहाँ पे स्टूडेंट पांच स्टूडेंट है। सपोज एक क्लास में पांच स्टूडेंट्स हैं और यहाँ पर टोटल मार्क्स दस दे रखे हैं और यहाँ पर क्वेश्चन एक, दो, तीन, चार, पाँच हैं। तो हर क्वेश्चन के दो मार्क्स हैं। तो जैसे पहले क्वेश्चन बच्चे ने किया, क्वेश्चन अटेम्प्ट किया तो उसके दो मार्क्स आए, दूसरे क्वेश्चन में दो, तीसरे में दो, चौथे में एक और पांचवें में एक। ऐसी चौथा स्टूडेंट्स हमारा यहाँ पर है, इसका नॉट एबल, नॉट अटैम्प्ट, जैसे इसने ये क्वेश्चन नहीं किया तो नॉट अटैम्प्ट एन ए हमने यहाँ पे दिखाया। अब ये जो हमें फॉर्मूला दिया गया है जिसके आधार पे हमें पोर्टल में परसेंटेज मार्क्स को यहाँ पे जो दे रखा है परसेंटेज मार्क्स, इसको हमें स्वयं फिल करना है। तो ये कैसे आएगा, तो इसके लिए आप देख रहे हैं यहाँ पर हमने जो मार्क्स हैं ये टोटल करें कि प्रत्येक परसेंट में बच्चों के कितने मार्क्स उसने गेन किए। तो जैसे आठ, दस में से इसने आठ किए पहले स्टूडेंट ने, दूसरे ने दस अटेंड किए फुल, इसके बाद इसने छः, इसने आठ और इसने चार अटेंड किए। तो जो हमारे क्लास का टोटल है वो आ गया हमारा थर्टी सिक्स।
तो यहाँ पे अब देखो मंथली टेस्ट जो फार्मूला हमें दिया गया है उत्तराखंड सरकार द्वारा, उत्तराखंड जो शिक्षा विभाग द्वारा, वो दिया गया कि total number of student appear in the class पाँच। यहाँ पे हमारे पास जो स्टूडेंट्स हैं वो कितने पाँच हैं और total marks obtained by the class thirty six है। हमने इसका एवरेज निकाल लिया, तो पूरे क्लास के मार्क्स हमने जोड़े वो थर्टी सिक्स आए यहाँ पर। अब जो क्लास परसेंटेज निकलेगी वो आएगा थर्टी सिक्स इंटू हंड्रेड, तो यहाँ पे छत्तीस सौ हमारा आंकड़ा आ गया जो हमने थर्टी सिक्स इंटू हंड्रेड करा है। इसके बाद आपने देखा कि पाँच स्टूडेंट्स थे और हमारे जो मार्क्स थे वो टेन थे, तो पाँच को हम टेन से इंटू करेंगे तो फिफ्टी आ जाएगा। जो आपका ये फिफ्टी आया, इस फिफ्टी से हम जो थर्टी सिक्स हंड्रेड है इसको हम डिवाइड करेंगे तो हमारा ये परसेंटेज निकल आएगा और यही परसेंटेज हमें ऑनलाइन पोर्टल में फिल करनी है। अब वो कैसे करनी है वो मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। तो आप देख रहे हैं कि सपोज़ मैंने जो डेटा लिया था वो हाई स्कूल का था, लेकिन मैं उस डेटा को यहाँ पे अकाउंटेंसी में भर के दिखा रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं नीचे कहीं पे दिखाता हूँ तो फिर ऊपर के हमारे जो लेवल हैं ये वाले, ये दिखाई नहीं देंगे, इसलिए मैं अकाउंटेंसी में भर के दिखाता हूँ आपको। सपोज़ यहाँ पे टोटल इनरोलमेंट जो सब्जेक्ट में थे पाँच, जो मैंने वहाँ पे आपको बताया, स्टूडेंट कितने ने टेस्ट दिया, पाँच ने दिया। और टीचर्स कौन था, यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है, बहुत सारे टीचर्स के नाम आ रहा है, जैसे मैं अपना नाम लिख देता हूँ, Pradeep Negi लेक्चरर, मैंने लिख दिया। टीचर्स का जो सब्जेक्ट है वो क्या है, अपॉइंटमेंट फॉर द सब्जेक्ट के लिए ये अरेंजमेंट है, या arrangement from the other school से है, या अरेंजमेंट फ्रॉम पीटीए से। तो यहाँ पे जैसे परमानेंट मैं हूँ तो मैंने अपॉइंटमेंट फॉर दिस सब्जेक्ट कर दिया। अगर आपका अरेंजमेंट लगा है तो आप अरेंजमेंट यहाँ पे दिखा सकते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन वन टू थ्री फोर फाइव जो मैंने आपको पहले बताया था उदाहरण, ये ये क्वेश्चन पाँच हैं और कितने उन्होंने अटैम्प्ट किए, कौन सा उन्होंने अटैम्प्ट नहीं किया है। तो ए का मतलब होता है अटैम्प्ट, पी ए का मतलब होता है पार्शली अटैम्प्ट, मतलब थोड़ा बहुत उसने कोशिश करी, कम मार्क्स आए। और एक ऑप्शन इसमें अभी नहीं आ रहा है और वो आएगा आपका जैसे एन ए नॉट अवेलेबल, या उसने नहीं किया, या नॉट अटैम्प्ट भी आ सकता है। तो फिलहाल हम इसी के आधार पे कर लेते हैं। तो आप देख रहे हैं पहला क्वेश्चन जो है ये पांचों बच्चों ने किया है, तो पाँच, तो यहाँ पर हम इसमें जैसे हम लिख देंगे अटैम्प्ट फाइव, तो पांचों बच्चों ने किया है पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन हम यहाँ पे देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन एक दो तीन, तीन बच्चों ने पूरा किया है, तो हम यहाँ पे इसको थ्री कर लेते हैं। यहाँ पे हमने इसको थ्री कर लिया है। इस प्रकार पार्शली अटैम्प्ट इसमें हम देख लेते हैं, पार्शली अटैम्प्ट एक किया हुआ है, तो हम इसको यहाँ पर एक कर लेते हैं। इसी प्रकार हम तीसरे क्वेश्चन में जाएंगे, तो तीसरे क्वेश्चन में हम देख लेंगे कि एक दो तीन बच्चों ने पूरा अटैम्प्ट किया है, तो यहाँ पर हम इसको लिख लेते हैं थ्री। और पार्शली अटैम्प्ट हम देख लेते हैं कितनों ने इसमें किया है, इसमें एक ही नहीं किया है, तो इसमें हम एक लिख लेते हैं यहाँ पर।
अब इसी प्रकार हम चौथे क्वेश्चन में जाते हैं। चौथे क्वेश्चन में आप देखेंगे कि इसमें दो कर रखा है, तो इसमें दो कर रखा है तो अटैम्प्ट दो बच्चों ने किया है और पार्शली अटैम्प्ट देख लेते हैं कितने बच्चों ने किया है, एक और दो बच्चों ने किया है इसमें, तो यहाँ पर आ जाएगा दो। इसी प्रकार पांचवें क्वेश्चन में हम जाते हैं तो पांचवें क्वेश्चन में एक बच्चे ने कर रखा है पूरा फुल और एक दो तीन बच्चों ने पार्शली अटैम्प्ट किया है, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं इसका, आ, एक बच्चे ने पूरा किया है और पार्शली अटैम्प्ट तीन बच्चों ने किया है, हाँ यही है इसका। और चौथे में, हाँ चौथे में दो दो अटैम्प्ट, हाँ तो चौथे में हम देख रहे हैं यहाँ पर एक दो, दो जनों ने करा है पूरा और यहाँ पर आएगा तीन जो हमने गलत भर दिया था। तो आपने देख लिया कि हमने क्वेश्चन एक दो तीन चार पाँच में पूरा भर लिया है, अटैम्प्ट पार्शली अटैम्प्ट। अगर एक ऑप्शन और आ जाएगा तो हम उसे भी भरना होगा। अब यहाँ पे पूछा है average marks obtained by the class percentage, कितने मार्क्स आए, तो हम यहाँ पे क्लिक कर लेंगे जो हमने फॉर्मूले से निकाला था 72%, तो हम यहाँ पे उसको यहाँ पर 72% लिख देंगे, जैसे मैंने लिख दिया 72% मार्क्स। अब आप देख रहे हैं कि ये मेरा पूरा फील्ड भर गया है। फिर मैं नीचे आऊँगा, ऐसी और टीचर्स हैं वो भी अपने मोबाइल से डेटा भर सकते हैं और ये क्लास वाइज डेटा सारा भरने के बाद प्रीव्यू में आप देख सकते हैं। यहाँ पर यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक फॉर अचीव्ड है, उस बच्चे ने जो पर्सन अचीव किया, पीए का मतलब था पार्शली अचीव किया या अटैम्प्ट किया, और यूए का मतलब होता अनअचीव्ड, जो अभी इसमें ऑप्शन में नहीं आ रहा है, वो धीरे धीरे इसमें आ जाएगा। तो उसके बाद हम प्रीव्यू में जाएंगे। तो प्रीव्यू को जैसे मैंने आ, क्लिक किया, आप देख रहे हैं यहाँ पर अकाउंटेंसी जो मैंने डेटा भरा था यहाँ पे आ रहा है, Pradeep Negi lecturer appointment for this subject, और ये पूरा का पूरा रिकॉर्ड इसका यहाँ पर आ रहा है। ठीक है, इसको हम जैसे हम नीचे जाएंगे तो ये बोल रहा है फाइनल सबमिट करना है। तो फाइनल सबमिट करने से पहले आपको डेट इसमें भरनी होगी कि आपने कब टेस्ट लिया था। तो आप इसको यहाँ पे क्लिक करेंगे, जैसे चार तारीख, मैं चार आ गया, मई चार, बाईस तारीख को जैसे मैंने टेस्ट लिया और टुडे करके इसको मैं सेव कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं डेट आ गया five four two thousand twenty two. अब फाइनल सबमिट हम यहाँ से कर सकते हैं, जब हमारे पूरा रिकॉर्ड बढ़ जाएगा उसके बाद हम फाइनल सबमिट कर सकते हैं। तो मैं एक उदाहरण आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि कैसे फाइनल सबमिट होगा और ओके कर देंगे हम यहाँ पर ऑप्शन में। तो अब आप देख रहे हैं यहाँ पे कि ट्वेल्थ क्लास का डेटा यहाँ पर आ गया और यहाँ पे राइट का निशान आया है। आप देख रहे हैं राइट का निशान आ गया है और यहाँ से मैं इसको डिलीट भी कर सकता हूँ। अभी डिलीट करके भी मैं आपको दिखाऊंगा रिकॉर्ड। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे अकाउंटेंसी जो सब्जेक्ट था उसमें बच्चों ने पांच बच्चे थे, पांचों ने पार्टिसिपेट किया, टीचर्स का नाम आ गया, उसका अपॉइंटमेंट, उसका जो डेजिग्नेशन है वो आ गया है, क्वेश्चन उसने किस प्रकार किए वो सब यहाँ पर पूरा का पूरा आपको दिखाई दे रहा है कि क्लास का जो मार्क्स का एवरेज है वो बहत्तर आया। तो है ना ये कमाल की चीज़ जिससे हमें पूरा रिकॉर्ड मिल जाता है। इसके बाद आप बैक जा सकते हैं। बैक जाकर आप फिर दोबारा जो मंथली स्टेटमेंट्स है उसमें जाके असेसमेंट रिपोर्ट असेसमेंट रिपोर्ट भी चेक कर सकते हैं। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो असेसमेंट रिपोर्ट हमें पूरी अगर देखनी है ईयर वाइज तो 2022 मंथ, जैसे अभी हमने किया था, तो जैसे मैंने मंथ फोर्थ ले लिया क्योंकि मंथ फोर्थ का जो टेस्ट हुआ वो मई में हुआ, इसलिए मंथ फोर आएगा। और क्लास यहाँ पे हमने ले लिया ट्वेल्व और सर्च पे गए हम तो आप यह देख रहे हैं कि रिकॉर्ड आ गया है अकाउंटेंसी और यहाँ पे टोटल बच्चे आ गए, तो ये रिकॉर्ड पूरा का पूरा यहाँ पर आ गया। आप इसका बाद में जाके प्रिंट भी निकाल सकते हैं। अब जो रिकॉर्ड हमने यहाँ, अगर हमने सपोज ये रिकॉर्ड गलत भर दिया है तो आप चाहते हैं इसको मैं डिलीट करना चाहूँ तो डिलीट भी हो सकता है। आप बैक में जाइए, बैक जाने के बाद दोबारा मंथली स्टेटमेंट को क्लिक करिए, उसमें असेसमेंट डेटा एंट्री फॉर्म को क्लिक करिए तो आप देख रहे हैं यहाँ पर आ चुका है। और इसको आप चाहते हैं कि आपसे अगर गलत हो गया है तो आप इसको डिलीट करके दोबारा से रिकॉर्ड भर सकते हैं। तो इसको जैसे मैं डिलीट करूंगा ये ऑप्शन आएगा यहाँ पर, do you want to delete this class twelfth record, तो ओके हम कर देंगे और फिर एक बार पूरा पूछेगा फिर ओके करेंगे तो आप देखेंगे मेरा रिकॉर्ड यहाँ से पूरा डिलीट हो गया है। तो आप फ्रेश दोबारा रिकॉर्ड इसमें भर सकते हैं। तो ये जो सरकार ने व्यवस्था करी है बहुत ही उत्तम और बेहतरीन है। आप सभी इसको बहुत आसानी से अपने मोबाइल या कंप्यूटर के मदद से फीडिंग इसमें कर सकते हैं। अगर इससे संबंधित अगर आपको किसी प्रकार की परेशानी आती है तो आप वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें नीचे दिए मोबाइल नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।